प्रेग्नेंसी में ज्यादा तर प्रेग्नेंसी के तीसरे ट्राइमेस्टर में एसिरिटी की शिकायद कई और तो को होती है वैसे देखा जाए तो एवरी अधर फीमेल को एसिरिटी की शिकायद प्रेग्नेंसी के एंड में महसूस होती है इसके बारे में इस वीडियो में मैं यानि कि डॉक्टर पलवी महता आपको डीटेल जानकारी देना चाहूंगी Acidity या Acid Reflex दरसल हमारे इसोफेगस के lower sphincter के सही तरीके से बंद ना होने की वजह से महसूस होता है हमारी जो अननलिका होती है यानि कि इसोफेगस होता है उसमें नीचे की तरफ एक sphincter होता है यानि कि एक lock जैसा होता है ये जब बंद हो जाता है तब हमारे पेट में मौझूद acid इसोफेगस में नहीं आ पाता कुछ कारण की वजह से अगर ये sphincter यानि कि ये lock अगर हलका सा खुला रह जाए तो ये acid काफी आसानी से इसोफेगस में यानि कि अननलिका में आ सकता है इस acid के अननलिका में आने की वजह से हमें acidity महसूस होती है ये sphincter हमारे heart के exactly पीछे की तरफ होता है इसलिए जब ये acid अननलिका में इसोफेगस में पहुच जाए तब heart में जलन महसूस होती है यानि कि heart की जगह पे जलन महसूस होती है जिसे heartburn के नाम से पहचाना जाता है प्रेगनसी में acidity और heartburn, hormonal changes की वजह से महसूस होता है और बेबी के बढ़ते हुए size दोनों की वजह से महसूस हो सकता है चाती में जलन जैसा महसूस होना, चाती में हलका सा दर्द महसूस होना, बार बार डकार आना, पेट फूला हुआ महसूस होना ये सारे heartburn, acidity के symptoms होते हैं, ये pregnancy के अलावा भी किसी को महसूस हो सकते हैं जैसे जैसे pregnancy बढ़ते जाती है, वैसे बच्चे की size पेट के अंदर बढ़ने लगती है बच्चे की size बढ़ने की वजह से बच्चे का pressure पेट पे आने लगता है इस pressure की वजह से पेट के अंदर मौजूद acid काफी आसानी से इसोफेगस में जा सकता है इस ही आसानी की वजह से acid इसोफेगस में पहुच जाता है और औरतों को heartburn की शिकायत होने लगती है Pregnancy में hormonal changes बहुत ज्यादा हो जाते है इन hormonal changes की वजह से खाने का पच्चन थोड़ा सा compromise हो जाता है खाना हमारे शरीर में से थोड़ा सा slow pass होता है जिसकी वजह से bloating महसूस हो सकती है Pregnancy में progestron नाम के एक hormone की level बहुत ज्यादा बढ़ जाती है Progestron हमारे आतडों को हल्का सा relax कर देता है वैसे ही ये esophagus को भी हल्का सा relax कर देता है जब ये esophagus relax हो जाए तब esophagus का spin exponentटर भी हल्का सा relax हो जाता है हल्का सा खुला रह जाता है जिसकी वजह से acid पेट में से काफी आसानी से esophagus में यानिकी उपर चड़ सकता है लेकिन कुछ simple modifications से आप इस acidity को कुछ हद तक manage कर सकते हैं अपना खाना acidic ना रखे, अपना खाना basic रखे, nutritious और दूद से भरपूर रखे, योगर्ट यानि की probiotics से भरपूर रखे Probiotics और Prebiotics के consumption से आप motions भी काफी अच्छी तरह से regulate कर सकते हैं Pregnancy में constipation की शिकायद भी ज्यादा हो सकती है अगर आपको constipation के बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए हो, pregnancy में होने वाले constipation के बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए हो तो हमारा constipation in pregnancy का वीडियो ज़रूर देखें इस वीडियो के description में आपको related वीडियो की link मिल जाएगी दूद और दही के अलावा आप शहद भी regularly पी सकते हैं Pregnancy के पूरे समय में पानी का intake अच्छा रखना आपके पूरे खाने के digestion के लिए constipation को prevent करने के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है Pregnancy के दौरान fried food को पूरी तरह से avoid कर सकते हैं Spicy food को avoid कर सकते हैं इन दोनों food की वजह से heartburn होना, acidity होने की संभावना ज्यादा हो सकती है खाना एक ही साथ बहुत ज्यादा खाना खाने के अलावा छोटे छोटे parts में, छोटी quantities में खाना खाए Small portions over long periods यानि की बार बार छोटा छोटा खाना काके आप acid का regulation कर सकते हैं Caffeine को पूरी तरह से avoid करें Pregnancy में वैसे भी coffee का consumption आपको avoid करना चाहिए बच्चे की mental health की development के लिए Caffeine को जितना avoid कर सके उतना बच्चे की development के लिए अच्छा होता है Caffeine की तरह ही alcohol और smoking को पूरी तरह से avoid किया जाए सिर्फ heartburn के point of view से नहीं लेकिन बच्चे की overall development के point of view से भी alcohol और smoking को पूरे pregnancy में पूरी तरह से avoid करना चाहिए खाना खाने के तुरंद बाद lie down मत करे खाना खाने के तुरंद बाद हलका सा walk लेने की कोशिश करे जिससे आपका खाना अच्छी तरह से पच जाए, digest हो जाए अगर आप खाना खाने के तुरंद बाद late जाते हैं तो खाना ऊपर आने की संभावना ज्यादा होती है अगर इन सारी tips को follow करने के बावजूद भी आपकी acidity की शिकायत कम नहीं हो रही है तो अपने doctor से जरूर बताएं आपको pregnancy में किस प्रकार की antacids को consume करना चाहिए, कौनसी antacids को avoid करना चाहिए उसके बारे में आपके doctor आपको जानकारी सही तरीके से दे सकते हैं Over the counter medications का consumption पूरी तरह से avoid करे Thank you